हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन के Social Science Civics के Chapter 3 के प्रश्नों का उत्तर, जिसका शीर्षक है राज्य शासन कैसे काम करता है। बच्चों, पाठ का पहला प्रश्न है, निर्वाचन क्षेत्र व प्रतिनिधि शब्दों का प्रयोग करते हुए स्पष्ट कीजिए कि विधायक कौन होता है और उसका चुनाव किस प्रकार होता है। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से दे सकते हैं, विधानसभा के सदस्य को विधायक या एमएलए कहा जाता है। प्रत्येक विधायक के लिए एक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र होता है, जहां से विधायक जनता के प्रतिनिधि के रूप में चुनकर आते हैं। विधायक का चुनाव के बारे में जानते हैं। प्रत्येक विधायक के लिए एक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र होता है, जहां से विधायक जनता के प्रतिनिधि के रूप में चुनकर आते हैं। प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के वयस्क नागरिक अपने गुप्त एवं सार्वभौमिक मताधिकार द्वारा एक विधानसभा के प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं। पाठ का दूसरा प्रश्न है, कुछ विधायक मंत्री कैसे बनते हैं, स्पष्ट कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, कुछ विधायक को मंत्री मुख्यमंत्री के द्वारा ही बनाया जाता है। मुख्यमंत्री दल के कुछ विधायकों को मंत्री पद के लिए राज्य राज्यपाल से सिफारिश करता है और राज्यपाल विधायकों को मंत्री पद की शपथ दिलाता है। इन मंत्रियों के विभागों का बंटवारा भी मुख्यमंत्री के द्वारा ही किया जाता है, जैसे वित्त मंत्री, गृह मंत्री, लोक निर्माण मंत्री, शिक्षा मंत्री इत्यादि। पाठ का तीसरा प्रश्न है, मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों द्वारा लिए गए निर्णयों पर विधानसभा में बहस क्यों होनी चाहिए? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों द्वारा लिए गए निर्णयों पर बहस आवश्यक है, क्योंकि मुख्यमंत्री, मंत्री तथा विधायक सामूहिक रूप से जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं, इसलिए उन्हें कोई भी निर्णय जनता के अनुकूल लेना होगा, उनके हित में लेना चाहिए। यह आवश्यक नहीं है कि मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों द्वारा लिए गए निर्णय समाज के सभी वर्गों के लिए लाभकारी हो। विधानसभा में होने वाली बहस के द्वारा ही मुख्यमंत्री तथा मंत्रियों के अधिकारों के दुरुपयोग पर अंकुश लगाना संभव है। बहस के फलस्वरूप आए नवीन विचारों को अंतिम निर्णय में जोड़ा जा सकता है, अर्थात अनुपयुक्त तथ्यों को हटाया भी जा सकता है। पाठ का चौथा प्रश्न है, पतालपुर में क्या समस्या थी? निम्नलिखित कथनों के द्वारा इस विषय में क्या चर्चा या कार्य किए गए? निम्न तालिका को भरिए। आम सभा, विधानसभा, प्रेस वार्ता और मुख्यमंत्री। प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, पतालपुरम की समस्याएं, पानी की कमी के कारण लोगों को तीन दिन में एक बार पानी की सप्लाई दी जाती थी। लोग मजबूरी बस गंदा पानी पीने के लिए मजबूर थे, जिनके कारण पूरे क्षेत्र में हैजे का प्रकोप फैल गया था। दस लोगों की मृत्यु हो चुकी थी तथा जिला चिकित्सालय यानी सरकारी हॉस्पिटल मरीजों से भरा हुआ था।
इस विषय में निम्नलिखित विभागों के द्वारा किए गए काम या कार्य इस प्रकार हैं, जिसमें पहला है आम सभा। रैली या आम सभा के कारण सड़क बंद था और रैली वालों ने विधायक के घर का घेराव कर लिया था। और दूसरा वर्क, दूसरा काम विधानसभा में हुआ। विधानसभा में पानी कम, पानी की कमी की आपूर्ति, सरकारी अस्पतालों की दशा, बीमारी को रोकने में सरकार की असफलता, जिला अस्पतालों में चिकित्सा कर्मचारियों व डॉक्टरों की कमी तथा ओआरएस के पैकेटों के वितरण आदि विषयों पर चर्चा की गई। प्रेस वार्ता में क्या हुआ? स्वास्थ्य मंत्री ने सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की जानकारी दी और मुख्यमंत्री ने इस विषय पर क्या कार्य किए। मुख्यमंत्री ने उन परिवारों से भेंट की जिनके रिश्तेदारों की मृत्यु हो गई थी। वे अस्वस्थ लोगों को देखने अस्पताल गए। पीड़ित परिवारों के लिए मुआवजा राशि की घोषणा की। सफाई तथा पानी की आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए उच्च स्तरीय जांच समिति की गठन का आश्वासन दिया। पाठ का पांचवा प्रश्न है, विधानसभा सदस्य द्वारा विधायिका में किए गए कार्यों और शासकीय विभागों द्वारा किए गए कार्यों के बीच में क्या अंतर होता है? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। विधानसभा के सदस्य विधायिका में कानूनों का निर्माण करते हैं तथा स्तरीय तथा स्थानीय समस्याओं को विधायिका में रखते हैं। सरकार द्वारा किए गए महत्वपूर्ण निर्णयों को विधायिका में घोषणा की जाती है। विरोधी दल के विधा विरोधी दल के विधानसभा के सदस्यों द्वारा सरकार की गलत नीतियों का सदन में विरोध किया जाता है। शासकीय विभाग द्वारा सरकार के निर्णयों और कानूनों को संचालित किया जाता है। कुछ पाठगत प्रश्नों को जान लेते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दावलियों को पर चर्चा कीजिए। आम सभा, भारत के राज्य, निर्वाचन क्षेत्र, बहुमत, सत्तारूढ़ दल और विरोधी दल। यह प्रश्न बच्चों आपको पेज नंबर बत्तीस पे आपकी किताब में मिल सकता है, आप उसे देख सकते हैं। इसमें उत्तर इस तरह से होगा। आम सभा जनता, साधारण जनता का एक सम्मेलन को आम सभा कहते हैं। अब भारत के राज्य, भारत में अट्ठाईस राज्य हैं। सभी राज्यों का क्षेत्रफल और जनसंख्या बराबर नहीं है। निर्वाचन क्षेत्र इसका मतलब होता है एक निश्चित क्षेत्र से जहां रहने वाले सभी मतदाता अपने प्रतिनिधि चुनते हैं। उदाहरण के लिए कोई पंचायत या वार्ड या वह क्षेत्र हो सकता है जो विधानसभा सदस्य भी चुनता है। बहुमत, इसका अर्थ है ऐसी स्थिति जब किसी समूह के आधे से अधिक संख्या के लोग किसी निर्णय या विचार से सहमत हों। इसे साधारण बहुमत भी कहा जा सकता है। सत्तारूढ़ दल, जिस दल की सरकार काम रहती है, सरकार कायम रहती है, उसे सत्तारूढ़ दल कहते हैं। विरोधी दल का मतलब होता है उन चुने हुए प्रतिनिधियों से जो सत्ता पक्ष के सदस्य नहीं हैं और जिनकी भूमिका सरकारी निर्णयों में और कार्यों पर प्रश्न उठाने और विधानसभा में विचार के लिए नए मुद्दे उठाने की होती है।
पाठ का दूसरा प्रश्न है, क्या आप अपने राज्य के संदर्भ में इनके उदाहरण दे सकते हैं? बहुमत, सत्तारूढ़ दल और विरोधी दल। इस प्रश्न का उत्तर आप अपने राज्य के हिसाब से देंगे। मैं दिल्ली से हूँ, इसलिए दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के विधानसभा क्षेत्र में आम आदमी पार्टी को बहुमत प्राप्त है और इस संदर्भ में सत्तारूढ़ दल आम आदमी पार्टी है, जिसके विधानसभा में दो तिहाई बहुमत प्राप्त हैं और विरोधी दल के रूप में भारतीय जनता पार्टी है। पाठ का तीसरा प्रश्न है, कई बार सत्ताधारी दल किसी एक पार्टी का न होकर कई पार्टियों से मिलकर बनता है, इसे गठबंधन सरकार कहते हैं। आप अपने शिक्षक से इस विषय पर चर्चा कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, जब किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता और जब कई दल न्यूनतम कार्यक्रम के तहत सबसे बड़े दल को अपना समर्थन देकर सरकार का गठन करते हैं तो इसे गठबंधन सरकार कहते हैं। एक विचारधारा वाला दल ही सबसे बड़े दल का समर्थन करते हैं। इस तरह के गठबंधन सरकार का उदाहरण है राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार, एनडीए की सरकार और यूपीए की सरकार। पाठगत चौथा प्रश्न है, जो विधायक सोचते थे कि सरकार की स्थिति को गंभीरता से नहीं ले रही है, वे मुख्य रूप से क्या-क्या तर्क दे रहे थे? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, हिमाचल प्रदेश के कई विधायक विधानसभा में अपनी अपनी क्षेत्रों के समस्याओं को बता रहे थे, जिसमें कुछ विधायक यह मान रहे थे कि सरकार इन समस्याओं को गंभीरता से नहीं ले रही है। इसके लिए विभिन्न विधायकों द्वारा कई तर्क दिए गए। एक विधायक का तर्क था, अखंड गांव में मेरे निर्वाचन क्षेत्र में पिछले तीन हफ्तों में हैजे के कारण पंद्रह लोगों की मृत्यु हो चुकी है। मेरे विचार में सरकार के लिए यह बड़ी ही शर्मनाक स्थिति है। वह सरकार जो अपने को प्रौद्योगिकी में श्रेष्ठ घोषित कर रही है, हैजे जैसी साधारण बीमारी को रोकने में असफल रही है। मैं स्वास्थ्य मंत्री का ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहूँगा कि वे स्थिति को नियंत्रण में लाने के लिए तत्काल जरूरी कदम उठाएं। दूसरा विधायक का तर्क था, मेरा प्रश्न यह है कि सरकारी अस्पतालों की दशा इतनी खराब क्यों है? सरकार जिला अस्पतालों में डॉक्टरों और चिकित्सा कर्मचारियों की ठीक से नियुक्ति क्यों नहीं कर रही है? मैं यह भी जानना चाहूँगा कि सरकार इस स्थिति का सामना किस प्रकार करने जा रही है जिससे लोग बड़ी संख्या में प्रभावित हैं और यह संख्या बढ़ती जा रही है। अब यह महामारी का रूप ले चुकी है।
पाठ का पांचवा प्रश्न है, यदि आप स्वास्थ्य मंत्री होते तो उपयुक्त चर्चा का उत्तर किस प्रकार देते? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, यदि हम स्वास्थ्य मंत्री होते तो हम उपयुक्त चर्चा को सुनने के बाद विधायकों को यह बतलाते कि हम हमने इस क्षेत्र में कितना काम किया है और समस्या अभी भी कायम है यह समस्या उत्पन्न हो गई है, उन समस्याओं का जल्दी ही निपटारा कर लिया जाएगा तथा जिन समस्याओं में अधिकारी और कर्मचारी लापरवाही बरत रहे हैं उनकी लापरवाही को खत्म किया जाएगा और जरूरत पड़ने पर उन पर उचित कार्रवाई भी की जाएगी। पाठगत छठा प्रश्न है, आपके विचार से क्या उपयुक्त बहस कुछ अर्थों में उपयोगी रही, कैसे चर्चा कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर ऐसे इस तरह से होगा, हमारे विचार से विधानसभा में होने वाली सभी बहस उपयोगी थी क्योंकि वे बहसें जनता की समस्याओं से जुड़ी हुई थी। विधायकगण इन समस्याओं को सरकार के मंत्रियों के सामने रख रहे थे, जिससे कि सरकार के मंत्रीगण उन समस्याओं का जल्द से जल्द निराकरण कर सके। पाठ का सातवां प्रश्न है, व्याख्या कीजिए कि सरकार की कार्य प्रणाली में एक सामान्य विधायक और उस विधायक में जो भी मंत्री हैं क्या अंतर है। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, एक विधायक जो जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, ये विधायक किसी भी दल के हो सकते हैं, लेकिन जो विधायक मंत्री भी है वे सिर्फ सत्तारूढ़ दल के विधायक हो सकते हैं तथा मंत्री विधायक को किसी एक विभाग का मंत्रालय सौंपा जाता है और उस मंत्रालय से संबंधित सभी महत्वपूर्ण निर्णय मंत्री विधायक द्वारा लिया जाता है। विधायक के मंत्री होने के कारण उनकी सुरक्षा व्यवस्था भी विधायक से अलग होती है। पाठगत आठवां प्रश्न है जो आपके पेज नंबर सैंतीस पे, आपके किताब के सैंतीस पे मिल जाएगा। हैजे को नियंत्रण में लाने के लिए सरकार द्वारा किए गए दो उपाय को लिखिए। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, हैजे को नियंत्रण में लाने के लिए सरकार द्वारा किए गए दो मुख्य उपाय इस प्रकार हैं, जिसमें पहला है सरकार ने साफ सफाई के लिए प्रबंध तथा स्वच्छ पानी पीने की व्यवस्था का आश्वासन दिया और दूसरा है सरकार द्वारा एक उच्च स्तरीय जांच समिति गठित की गई जो सफाई सुविधाओं के लिए जिले की जरूरतों के बारे में विचार करेगी और लोक निर्माण मंत्री को यह दशा यह दिशा निर्देश दिया गया कि वे क्षेत्र में पानी की उचित व्यवस्था पर ध्यान दें।
पाठ का नौवां प्रश्न है जो आपको पेज नंबर सैंतीस पर उपलब्ध है। प्रेस वार्ता का क्या उद्देश्य है? प्रेस वार्ता आपको सरकार द्वारा किए गए किए जा रहे कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करने में किस प्रकार सहायक होती है? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। प्रेस वार्ता का मुख्य उद्देश्य सरकार द्वारा जो भी नीतियां और कार्यक्रम लागू की जा रही है उन नीतियों और कार्यक्रम के बारे में आम लोगों को जानकारी देना होता है। समाचार पत्र एवं अन्य संचार के साधन लोगों के लोगों के घर तक पहुंचती है, इसलिए प्रेस वार्ता द्वारा सर, सरकार द्वारा किए जा रहे कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करने में काफ़ी सहायक होती है।